कि वंदेमा हम भले देश से हजारों मिल दूर आप यहां रहते हैं लेकिन दिल जो है वहीं रहता है और गालने की जोत नहीं है अभी सरना साहिब ने बतलाया देश की अजादी मिली फासी के फंदे को चुम लिया खुदी रामबो सिंदू था फासी के फंदे को चुम लिया सर्दार भगत सिंग सिख थे फासी के फंदे को चुम लिया इस्पाप उल्लाख खान मुसल्मान थे आजादी के बाद एक भारत का नया शपना लेकर के आजादी आई थी आज हम रुस्तार्ट आस्ते पे चल रहे हैं हमारे सामने बहुत चुनोतियां है भारत एक विविश्ता का देश है वहां हर जाती के लोग हैं हर धर्म के लोग हैं हर भासा के लोग हैं हर प्रांत के लोग हैं तो भारत एक बगीचा है गुलसन है इस बगीचा में हर तरह के फूल हैं हिंदू भी हैं मुसलमान भी हैं सिक भी हैं इसाई भी हैं दरित भी हैं ब्रह्मन भी हैं और बगीचा का व कि हमारे भारत रुपी बगीचा में कोई फूल मुर्जाने नहीं पावे हर कली को खिलने का मुका मिले हर फूल को मुस्कराने का मुका मिले समाज के जो गरीब बग के लोग हैं जो सदियों से पिछले हुए थे आज उसके लिए हम बहुत बरा काम कर रहे हैं हम कल गए थे दो कर सकते हैं कि जो हमारा सोशल वैलफियर स्टेट का क्वंसेप्ट है देश में जो है जो असी करोडा वादी है 80 करोड आट सा मिलियन जो लोग हैं उनको हम संतेतर पर दो रुपे कीलो गय हूँ तीन रुपे कीलो चावल एक रुपे कीलो मोटा आनाज दे रहे हैं इसका यह पॉंड में देखेंगे तो कुछ नहीं है जो हमारे बच्चे हैं हमको काने की जोत नहीं है आज 55% हमारी आवादी नौजवानों का है और आज वो ना सिर्फ लंडन ना सिर्फ इंग लेंड बलकि अमिर्का जैसा उएस ऐसा देश है वो वहां के जो आईटी में हर सेक्टर मे दूसे लोगों को मात देने का काम कर रहा है अमिर्का में ओबामा ने एक बार कहा था किसा हमको इंडियंस थे सीख लेनी चाहिए कि जितने मेहनती हैं जितने इमांदार हैं और जिस तरीके से संघस करके अपने जीवन को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं उनसे सीख लेनी चाहिए हमारे यहाँ पहले लोग आते थे गरीबी के कारण जो है नीचे काम के लिए तबके के लोग आते थे आज हमारे यहाँ हर तबके के लेकिन बाग मा को सब ने देखा है और जो बाप मा का अस्थान है वो भगवान से कल्चर है उसको हमको हमेशा अच्छुन डखना है और हम बाहर देश के बाहर जाते हैं हम भूल जाते हैं हम जब बाहर जाते हैं कहीं जहें रंगीन चेहरा मिलता है अपना चेहरा मिलता है वो हिंदी जाने नहीं जाने वो पंजाबी जाने नहीं जाने लेकिन हम सोचते हैं य लेकिन कोसिस करते हैं कि हम इनको बतलाने का काम करें और हमको सबसे ज्यादे खुरसी हुई कि प्रदानमंद्री नननल मोदी जब आए लंडन आए अमिर्का गए निवार्क गए अस्ट्रेलिया गए जपान गए सारे जगहों पर जो हमारा रगल का प्रोसी देश है चाहे ने इस तरह के का रिस्पॉंस आप लोगों ने यहां दिया हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि यहां जो है लागों की संख्या में लोग जूड़ जाएं जो जगह है वो छोटा पर जाए अमिर्का में छोटा पर जाए वो आपका जो है फारत के परती और प्रदानमंद्री के प सरकार है हम आज से राजीती में नहीं है यहां कम से कम पचास बार से जादे आ चुके हैं 69 में 69 में हम पहली बार ये मेले बने थे आज से 47 येर्ट से पहले 77 में दुनिया में सबसे जादे भोट से जीते थे गिनिस बुक अप वन नेकर में मेरा नाम गया था सारे पांच लाग भोटिं तुके सब्सक्राइ के नेकर के अब भारत से लेकर के भी फूर्ट सीविसी नहीं है जहां भारत के हमारे लोग नहीं है हम ब्राजिल में गए, ब्राजिल के जो कहगते हैं कि वहाँ जो मेयर थे और मिनिस्टर थे, वो लोग मिले थे, उन्होंने कहा कि पासमान साहईब यह हमारी जो गाएं हैं, वो हमारी गाएं जो है इंडिया किसे आई हुई थी, 90 प्रसेंट गाई इंडिया की है, तो यह है हम नवा देना चाहता हूं, मुबारक बाद देना चाहता हूं, आप हसते रहें, खिलते रहें, आगे बढ़ते रहें, भारत मा की जैक करते रहें, और हमेसा याद रखें कि देश का जो इंट्रेस्ट है, वो सबसे उपर होता है, नेशनल इंट्रेस्ट सबसे उपर होता है, और आज उसी का नतीजा है कि हम सब लोग गर्ब से करें कि हम भारतिये हैं ये जो हमारा जो एक जो मिला है हमको खुसी मिली है उस खुसी को हमेशा बरकरार रखें कितना भी आपस में जगरा हो कुछ हो लेकिन मां मां होती है बाप बाप होता है भारत हमारी मां है हम उनका करेंगे उसके लिए हम जो है कुर्बानी आगे भी देने का कज्रूत होगा हम कुर्बानी देंगे इनी शब्दों के साथ आप सोलों को बहुत बहुत धन्नबाद जैहिन जैफारत करेंगे जैए मुटबाद देने के साथ बहुत दुजत बहुत宮, जैए, हम एप दुजत मैं पहाइजाद कापकina । झाल झाल